एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।
बजट पर प्रतिक्रिया देने के लिए हमारे साथ हैं पूर्व केंद्रीय मंत्री, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल साहब। सिब्बल साहब, वित्त मंत्री ने कहा था बजट पेश करने से पहले कि ऐसा बजट लाने वाली है जो पिछले सौ साल में नहीं आया होगा। प्रधानमंत्री ने अभी अभी इस बजट की सराहना की और उन्होंने कहा it gives boost to wealth and wellness और इंडिविजुअल्स हो चाहे इन्वेस्टर्स, इंडस्ट्री हो, इंफ्रास्ट्रक्चर, इन सबको इम्पेटस दे।
वेलनेस और किसकी वेलनेस के बारे में प्रधानमंत्री जी बात कर रहे हैं? इंडस्ट्री की वेलनेस के बारे में, किसान की वेलनेस के बारे में? सवाल तो ये है ना आज के दिन, आज के दिन जो सबसे पीड़ित लोग हैं, जो छोटे MSME सेक्टर्स हैं, जो आम आदमी है, जो सैलरीड आदमी है और जो छोटा छोटा उद्योग चलाता है, किसान है, रूरल सेक्टर में लोग काम करते हैं, उनके लिए क्या है? बजट तो उस नज़रिए से देखा जाएगा ना। जब आप आत्मनिर्भर भारत की बात करते हो तो जब तक इंसान, हर एक इंसान, हर एक शख्स इस देश का, हर एक नागरिक इस देश का आत्मनिर्भर नहीं होगा, सेल्फ रिलायंट नहीं होगा, तो देश कैसे आत्मनिर्भर हो सकता है? तो अगर अगर हमारे किसानों की संख्या सबसे ज़्यादा है इस देश में और वो किसान यहाँ आंदोलन कर रहा है, वो कह रहा है कि साहब मुझे मेरी जो सालाना आमदनी है अस्सी पचासी प्रतिशत किसानों की, वो केवल अठारह सौ रुपया महीना है, बीस हज़ार रुपया साल है, तो मैं आत्मनिर्भर कैसे बनूंगा? आप मुझे मेरे मेरे लिए कुछ करो। आम आदमी को टैक्स की कोई राहत नहीं मिली।
लेकिन बुजुर्ग नागरिकों को, पचहत्तर साल के ऊपर के लोगों को तो इनकम टैक्स।
वो तो अच्छी बात है। देखिए ऐसा है ना, को हर हर बजट बजट की को हर कोई बात ख़राब तो नहीं होती ना। मैं तो मैं तो मूल बात मूल बात कर रहा हूँ कि इस देश के और किसी भी देश के दो पिलर्स होते हैं जिसके आधार पे देश आगे बढ़ता है। हाँ, एक बच्चे का भविष्य और बच्चे का स्वास्थ्य, ठीक है ना। दोनों पिलर्स को इन्होंने नज़रअंदाज कर दिया।
हेल्थ सेक्टर में तो किया, चौरानवे हज़ार से बढ़ा के दो लाख अड़तीस हज़ार करोड़ कर दिया हेल्थ सेक्टर।
No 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 health sector में मेरे पास आंकड़े हैं पूरे। हेल्थ सेक्टर में जो पहले जो बजट था अपारा हेल्थ का, वो था सत्तावन हज़ार करोड़ बजट एस्टिमेट, उसको बढ़ा के चौहत्तर हज़ार करोड़ कर दिया। ये हेल्थ सेक्टर का बजट मैं आपको आंकड़े दिखा रहा हूँ। हाँ, पैंतीस हज़ार करोड़ ज़रूर कोविड की वजह से उन्होंने किया, वो अच्छी बात है, वो तो होना ही चाहिए। ये तो नहीं कह रहे कि हम देखिए हर चीज़ कोई बजट की हम आलोचना करें वो भी सही नहीं है, लेकिन इस इस बजट की किस सोच के साथ इस ये बजट को लाया गया है, मुझे ऐसा लगता है इनके मन में ये बात है कि अगर हम उद्योगपतियों को फ़ायदा करेंगे और इन्वेस्टमेंट ज़्यादा लाएंगे और पब्लिक सेक्टर के जो एसेट्स हैं वो बेच देंगे, एसेट मोनेटाइजेशन करेंगे, उनको बेच के हम इंफ्रास्ट्रक्चर पे लगाएंगे, तो शायद इसमें इसकी वजह से हमारे अनएम्प्लॉयमेंट भी चले जाए। ये इनकी सोच है। लेकिन जो आज के दिन आम आदमी के सामने कठिनाइयाँ हैं उसको तो पहले सामने रखते हुए कुछ राहत देनी चाहिए थी ना।
आपको लगता है कि डिसअपॉइंटिंग है बजट ये? वो
डिसअपॉइंटिंग या नहीं डिसअपॉइंटिंग, इसकी, इसके जो डायरेक्शन है वो सही नहीं है। इसका जो डायरेक्शन है वो केवल इंडस्ट्री के लिए, देखो इन्होंने इंडस्ट्री के लिए क्या क्या नहीं किया पिछले कई साल जब से ये सरकार आई है। एग्जेम्पशंस देना, सब कुछ इन्होंने इंडस्ट्री, इंडस्ट्री के लिए किया। टैक्स कम कर दिया, नई इंडस्ट्री के लिए टैक्स भी कम दिया, कॉर्पोरेट सेक्टर टैक्स भी कम कर दिया, कर दिया ना। लेकिन फिर उसका, उसका नतीजा क्या हुआ? उसका नतीजा यह कि आज के दिन की इकोनॉमी की यह स्थिति है कि अगर, अगर 11% ग्रोथ हो भी जाए अगले साल, तो फिर भी हमारी रियल जीडीपी दो दशमलव सात पाँच प्रतिशत, सात पाँच प्रतिशत रहेगी।
नहीं लगता कि ये बजट वापस से इकॉनमी को पटरी पर ला पाएगा?
नहीं, ये मैं नहीं कह सकता पटरी पर ला पाएगा कि नहीं। इसकी जो, इसकी जो सोच है वो एक बड़े लोगों की सोच है जो ऑलरेडी अमीर हैं। अमीरों का बजट है ये, और आम आदमी नज़रअंदाज हो गया।
एक आखिरी सवाल पूछना चाहूँगा सर, आपने कृषि क्षेत्र की बात की, फाइनेंस मिनिस्टर ने अश्योर किया है कि प्रोक्योरमेंट में जो है वो एमएसपी पर चलता रहेगा, ऐसा नहीं है कि उन्होंने और खास फोकस है मोदी सरकार का एग्रीकल्चर सेक्टर।
मैं आपको बताऊं, एमएसपी पे आज के दिन प्रोक्योरमेंट किस चीज़ का होता है? केवल गेहूं का और रबी क्रॉप का, ठीक है ना, चावल और गेहूं। बाकी जो 23 क्रॉप्स हैं उनमें तो प्रोक्योरमेंट होता ही नहीं। और गेहूं और गेहूं ज़्यादातर पंजाब हरियाणा में होता है, ठीक है ना, बट किसान तो सारे हिंदुस्तान में है ना, तो किसान को मिलता क्या है? इसीलिए किसान की जो सालाना इनकम है आज के दिन 80-85% किसानों की, वो लगभग बीस हज़ार रुपया सालाना है। तो हर माह हो गया 1800 रुपया। 1800 रुपये में बताइए किस परिवार का गुजारा हो सकता है? ये परिवार की इनकम बता रहा हूँ मैं, मैं कोई इंडिविजुअल इनकम नहीं बता रहा, हाउस होल्ड इनकम की बता रहा हूँ। कैसे गुजारा करेगा कोई? कोई कर ही नहीं सकता। आप जितने मर्जी आंकड़े दे दो कि हमें एमएसपी इतना किया, इतना किया, इतना किया, उसमें <laughs> उसकी वजह से आम आदमी, किस, आम किसान की ज़िंदगी में क्या परिवर्तन आया? वो तो वहीं का वहीं है। और ये आज की बात नहीं है, ये पिछले कई सालों से चला आ रहा है। हम हमेशा उद्योगपति पे रिलाई करते हैं, उनको राहतें देते हैं, आम आदमी को भूल जाते हैं, और नतीजा होता नहीं है कि अमीर अमीर हो जाता है और गरीब वहीं का वहीं रहता है या ज़्यादा गरीब हो जाता है। ये पहले भी चलता आया है या आज भी चलता आया है। तो जब तक पूरी पूरी तरह से परिवर्तन नहीं होगा तब तक आत्मनिर्भरता की जो बात है ये बात ही रह जाएगी।
आपसे बात करने के लिए पूर्व केंद्रीय मंत्री कपिल सिब्बल साहब, जिनका कहना है कि अमीरों को फोकस करता हुआ बजट है और कहीं ना कहीं इस बजट की जो दिशा है वो ठीक नहीं है। कैमरामैन अजीत चाको के साथ आशीष कुमार सिंह, ABP न्यूज़, दिल्ली।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।